Hi everyone, this is my YouTube channel. आप इसको लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट कीजिए और बताइए कि आपको मेरे वीडियोस कैसे लग रहे हैं। तो आज हम देखेंगे कि आपके लिए एंजल मैसेज क्या है आपकी लव लाइफ के लिए। आपकी लव लाइफ के लिए है not the right time, कि अभी जो है आपकी लव लाइफ के लिए बिल्कुल राइट टाइम नहीं है। थोड़ा सा वेट करिए, थोड़ा सा वेट करेंगे तो आपके लिए इम्प्रूविंग हेल्थ भी है कि आपकी हेल्थ मतलब ये मेंटल हेल्थ भी हो सकती है और हमारे रिलेशनशिप भी हो सकते हैं कि इसमें अभी थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। तो आप अगर इस पर ध्यान देते हो तो आगे आने वाले टाइम में पीसफुल रेजोल्यूशन आपको ज़रूर मिलेगा। अब हम देखेंगे कि हमारी फाइनेंशियली हमारा आगे आने वाले टाइम कैसा रहेगा। तो आपके लिए कार्ड है it's up to you, कि आप अपने माइंडसेट को जैसा बनाते हो वो आपके लिए आगे वर्क करेगा। आप अगर इसके लिए पॉजिटिव थिंकिंग रखोगे, सोचोगे कि चीज़ें मेरे लिए सब सही हो रही हैं तो सही रहेगा। कई बार हमारे माइंडसेट नेगेटिव हो जाते हैं तो चीज़ें नेगेटिव होने लग जाती हैं। Then आपके लिए फाइनेंशियली फॉरगिवनेस का भी कार्ड आता है कि अगर आपके माइंड में किसी चीज़ के लिए या किसी पर्सन के लिए आपने एक बैड इमोशंस क्रिएट किए हुए हैं तो वो भी आपकी नेगेटिविटी का कारण हो सकते हैं। तो आप उस चीज़ को फॉरगिव करके आगे बढ़ने की कोशिश करो। Get more information in the work, मतलब आपके लिए अपने काम को आगे बढ़ाने के लिए, सक्सेस देने के लिए थोड़ी और नॉलेज, थोड़ी और इंफॉर्मेशन की ज़रूरत है। इसके साथ हम कह सकते हैं कि कॉम्प्रोमाइज़, कि कई जगह पर हम अटक जाते हैं कि नहीं हमें इसी तरह से काम चाहिए या मेरा काम इसी तरह होना चाहिए, तो आप थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ अगर करते हो, चाहे वो आपका काम हो, चाहे कोई डील हो, चाहे जॉब है आपकी, करियर है, उसमें थोड़े से कॉम्प्रोमाइज़ से आपके लिए बहुत चीज़ें बेटर होनी स्टार्ट हो जाएंगी आने वाले टाइम में। And look for a sign, कि आप अपने एंजल्स से हेल्प मांगो और उनसे एक साइन मांगो कि मेरा ये काम होगा कि नहीं। आपको ज़रूर साइन मिलेगा, आप कोई अपने मन में साइन सोच सकते हो। और लास्ट आपके लिए आता है इन the near future, कि इन the near future बहुत जल्दी आपकी लव लाइफ हो या आपका वर्क लाइफ हो, बहुत जल्दी चीज़ें ठीक होने लग जाएंगी। न्यू अपॉर्चुनिटीज़ आपके सामने ज़रूर आएंगी। Thank you everyone.